नमस्कार, मैं आपके साथ Mahendra Shrivastava. आज मेरे साथ है नीमच नगर पालिका की प्रथम नागरिक श्रीमती स्वाति चोपड़ा। स्वाति जी नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार।
पहली बार अध्यक्ष बनी, एक साल आपको और आप जो गिना रहे हैं इसमें इसमें से बहुत बड़े काम है। विधानसभा चुनाव लड़ना चाहिए आपको?
देखिए, नीमच ही मेरी विधानसभा है। जब मैंने जो ज़िम्मेदारी ली है, मुझे नीमच के काम करने हैं और जो पार्टी ने मुझे ज़िम्मेदारी दी है, मैं उसको अच्छे से कर पाऊँ, नेक नीयत से, ईमानदारी से। और मुझे लगता है कि मैं कर्मों में बिलीव करती हूँ कि अच्छे कर्म जो होते हैं वो हमें मन का सुकून भी देते हैं और वही है जो ऊपर वाला देख रहा है। तो अच्छे काम करने हैं, जब जैसा मौका मिलेगा, बस अच्छे काम अगर मुझे करने का भगवान मौका दे रहे हैं तो ये मैं अपना सौभाग्य मानती हूँ कि गरीबों की मदद कर पाऊँ, लोगों को हेल्प कर पाऊँ। गरीबों के पास आवास नहीं होता है, जब देखती हूँ कि वो झुग्गी झोपड़ी में रहने को मजबूर हैं तो मन को दुख होता है। तो अपने काम, अच्छे काम मुझे करने हैं, उसके लिए भगवान रास्ता दिखाता जाएगा और मैं आगे बढ़ती जाऊँगी।
इतना सारा ज्ञान आया कहाँ से?
देखिए, धर्म जो है, हिंदू धर्म जो है, सनातन धर्म जो है, इसको मैंने बहुत पढ़ा है। ज्योतिष भी मैं पढ़ती हूँ। मुझे लगता है कि जब भी मैं किसी की कुंडली कभी कभार पढ़ लेती हूँ, देखती हूँ, समझती हूँ, तो मुझे लगता है कि सब कुछ कर्मों का खेल है। आपका किया हुआ कोई भी कर्म, आप उससे मुक्ति नहीं पा सकते हैं। कहते हैं ना, कर्म तो भोगे ही करते हैं, भागे नहीं करते हैं। और जहाँ तक बात करूँ धर्म में विश्वास की, तो कहते हैं ना, जिस पे कृपा हो राम की, वो पत्थर भी तर जाते हैं। जब हम बोलते हैं मर्यादा पुरुषोत्तम राम, तो जो एक मर्यादा में रहकर और अपने बेटे का धर्म निभाया, पति धर्म निभाया, एक अच्छे राजा बन के उन्होंने अपना धर्म निभाया, चाहे उनको कितनी भी दिक्कतें आई, उन्होंने अपनी अच्छाई रखी, अपनी नेकी रखी, तभी वो भगवान बन पाए, वरना वो एक मामूली इंसान ही थे। जब हम लोग अच्छे काम करते हैं, अच्छी सोच के साथ आगे बढ़ते हैं, तो भगवान भी हमारा साथ देते हैं। बस मुझे लगता है कि वो मेरी जो आस्था है वो अटल आस्था है धर्म में। पापा की मैं बात करूँगी, यहाँ पर भी जो पापा हैं संतोष जी चोपड़ा, उन्होंने हमेशा नीमच का भला करना चाहा, ये सब लोग जानते हैं।
जी,
मेरे पापा जो भीलवाड़ा में हैं वो राष्ट्रभक्त हैं।
क्या करते हैं?
वो है तो बिजनेसमैन, पर वो मोदी भक्त हैं, वो राष्ट्रभक्त हैं। वो हमेशा मुझे एक ही बात बोलते हैं कि बेटा ये जो अपना राष्ट्र है ना, इसके लिए तुम कुछ भी अच्छा कर सकोगे तो तुम्हारे पापा को बहुत गर्व तुम पे महसूस होगा। तो जब अभी टमाटर महंगे हुए तो उन्होंने यही बोला, मुझे फ़ोन लगा कि बेटा मैंने टमाटर खाना छोड़ दिए हैं एक महीने से, क्योंकि मेरे राष्ट्र में, मेरे देश में कोई दिक्कत आई है तो मुझे उसके लिए क्या करना चाहिए, मुझे उस दिक्कत को बढ़ाना नहीं है। वो अच्छे खासे वेल टू do family से हैं, हम लोग भगवान की दया से सब कुछ बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा बड़ा बिजनेस है उनका। लेकिन वो यही बोलते हैं कि अगर मैं एक महीना टमाटर नहीं खाऊंगा तो मैं, मुझे कुछ हो नहीं जाएगा, मुझे अपने देश का पहले सोचना है। तो जब ऐसी सोच अपने परिवार में देखती हूँ कि आ, हमें अपनी सोच को बड़ा करना है, मेरे लोग, मेरा राष्ट्र, और इसका सम्मान कभी कम ना हो, अच्छे काम हम करें, क्योंकि ये हमारे ही लोग हैं, जो हम, हमारा ही देश है, इसको हमें ही अच्छा करना है। तो जब बोलते कि पॉलिटिक्स में क्यों आए, यहाँ तो बहुत भ्रष्टाचार है, तो मैं सोचती हूँ कि अगर अच्छे लोग नहीं आएंगे तो अच्छी कैसे होगी राजनीति? राजनीति तो हमेशा अच्छी ही थी, वो तो लोकतंत्र हमेशा अच्छा ही रहा है, वो जनता के लिए ही है, लेकिन उसको कुछ लोगों ने अगर ख़राब कर दिया है तो हमें उसमें आगे बढ़कर उसको अच्छा करना है।
सलाह कौन देता है राजनीतिक आपको? यहाँ वाले पापा देते हैं या भीलवाड़ा वाले पापा देते हैं या साजन देते हैं?
मुझे लगता है कि ये भी एक बहुत अच्छी बात है कि दोनों पापा और मेरे हस्बैंड गौरव, ये सब लोग जो हैं नॉलेजेबल हैं और कहीं ना कहीं इनकी बहुत प्योर इंटेंशंस हैं, बहुत अच्छी भावनाओं के साथ हम काम कर रहे हैं।
जी।
हमें कोई राजनीति नहीं करनी है। कहते हैं ना राजनीति करने आए हैं, नहीं, हम अच्छे काम करने आए हैं। जब तक अच्छे काम करने का मौका मिलता रहेगा मैं आगे बढ़ती रहूँगी। कुछ भी जब हम किसी की भलाई कर देते हैं तो मन को इतना सुकून मिलता है, अच्छी नींद आती है ये सोच के कि वो मजबूर था या वो परेशानी में था या उनका कोई सही काम नहीं हो पा रहा है। तो जब हम वो काम करा पाते हैं और एक ऐसी पोस्ट भगवान की दया से मिली है तो उसको अच्छे कामों में यूज़ करना है। यही मेरे पापा की भी सोच है, संतोष जी चोपड़ा की, और यही मेरे हस्बैंड की भी सोच है। और इसीलिए मुझे आज इतनी हिम्मत मिली है कि मैं जब अच्छे काम करने होते हैं मैं डरती नहीं हूँ। मुझे लगता है कि नहीं, ये सही है, ये सही काम होना चाहिए और मुझे बस ईमानदारी से आगे बढ़ना है, यही एक मेरी सोच है।
जी जी जी। गाँव में जाओ चाहे शहरों में जाओ, जो गरीब तबके के लोग होते हैं वो सबसे ज़्यादा परेशान रहते हैं, ऑफिसों के चक्कर लगाते हैं, इतनी दिक्कतें उनको होती है और उम्मीद करते हैं कि फलाना अध्यक्ष बनाए हमारा कुछ काम करेगा। ऐसे केसेस आते हैं, उनका जितना आप भला कर पाएंगी वो दुआएं आपके साथ हमेशा रहेंगी।
बस दुआएं कमाने आई हूँ, बाकी भगवान का दिया सब कुछ है। तो वही बात है कि जब जब मौका मिलता है, कोई आता है, तो मुझे लगता है कि जो मेरे से हो सकता है बेस्ट, मैं उनके लिए वो करती हूँ।
हम तो चाह रहे हैं कि आप नीमच के विधायक बने।
जी, ऐसी कोई सोच मेरी नहीं है, मैं बस काम करना चाहती हूँ और पार्टी को मैं बहुत मानती हूँ, मोदी जी को मैं बहुत मानती हूँ।
तैंतीस परसेंट आरक्षण लेकर आए महिलाओं को लेकर, अभी बहुत जल्दी बिल पास हो जाएगा आजकल में, तो संभावनाएं महिलाओं की बनती है नीमच जिले में, कोई एक सीट तो जाएगी महिला।
जी, जिस जिस देश में सुषमा स्वराज जैसी एक नेता रही हैं, हाँ। जिस देश में स्मृति ईरानी रही है, मुझे लगता है कि जब औरतों को मौका मिलेगा तो मैं बहुत श्योर हूँ कि बहुत अच्छी औरतें, बहुत स्ट्रॉन्ग वुमेन जो है वो निकल के बाहर आएगी। और जब मोदी जी को देखते हैं कि एक इंसान निस्वार्थ भाव से देश की सेवा में जुटा है और इतने अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, देश को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया, तो उनकी ये जो योजना है तैंतीस परसेंट जो महिला बिल है, मुझे लगता है कि वो भी कुछ बहुत अच्छा सोच कर ही लाए होंगे। और जिस देश की महिलाएं सशक्त होती हैं वो देश प्रगति की ओर अग्रसर होता है। तो आज का जो नया भारत है, महिलाओं को एक स्टैंड मिला है, महिला सशक्तिकरण को लेकर जो कदम उठाए गए हैं, चाहे वो मध्य प्रदेश की सरकार द्वारा हो, लाडली लक्ष्मी योजना हो, लाडली बहना योजना हो, तो जो एक सम्मान बीजेपी ने महिलाओं को दिया है उसके लिए मैं बहुत उनका आदर करती हूँ, उनका सम्मान करती हूँ।
करीब बहुत देर से आपसे बात कर रहा हूँ, जो टैलेंट आप नज़र आ रहा है, जो तैंतीस परसेंट आरक्षण जो आ रहा है, जो क्या लगता है पार्टी अवसर तो देगी?
देखिए, बीजेपी और संगठन जैसे जैसे वो बोलेंगे, क्योंकि संगठन पे बहुत विश्वास करती हूँ, बीजेपी पे बहुत विश्वास करती हूँ।
कभी अवसर दिया पार्टी ने?
देखिए, जो आरक्षण है उसमें अगर अवसर मिला तो मैं बस एक चीज़ चाहूँगी कि वो जो सीट है वो सही हाथों में जाए, वो किसी गलत हाथ में ना जाए। शहर का विकास बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है इस बात पे कि कौन जो है इस सीट पे आता है, चाहे वो विधायक जी हों या सांसद जी हों। तो एक अच्छा विधायक अगर नीमच को मिलता है, एक अच्छा सांसद अगर नीमच को मिलता है, तो नीमच जो है वो बहुत अच्छा शहर है, इसकी प्लानिंग बहुत अच्छी है, यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं। नीमच अपने आप में एक समृद्ध शहर है। पर ये अगर नीमच एक स्मार्ट सिटी बन जाए तो आने वाले सालों में जो हमारे बच्चे हैं, हमें उनको ये शहर सौंप के जाना है। हम में से कोई भी अमर पट्टा लिखवा के नहीं आया है, कुछ वर्षों की बात है, सब आए हैं, सबको जाना है।
जी।
पर अच्छा शहर अगर अपने बच्चों को सौंप के जाएंगे तो कहीं ना कहीं वो यहाँ पर एक बहुत ही इज्जत से, बहुत अच्छे से नीमच का नाम ले पाएंगे पूरे इंडिया में जाके कि मैं नीमच से आया हूँ। तो मैं वो सोच रखती हूँ कि हाँ, नीमच का भला होना चाहिए।
जी जी जी। पार्टी सोचे कि स्वाति को सीट पर बिठाना है, क्या करेंगे?
देखिए, मुझे कभी भी सीट को लेकर कभी भी कोई
नहीं, इतना सारा जो आप मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आपका विजन बहुत बड़ा, आपका विजन बहुत, आप तो ज्योतिष भी जानते हैं, कुंडली भी देख लेते हैं, अपनी कुंडली क्या कहती है?
देखिए, जो ज्योतिष समझता है, जो धर्म समझता है ना, वो कभी भी जी वही कह रही हूँ। हाँ, मेरी कुंडली में बस एक अच्छी बात है कि वैसे कुंडली की बात मैं करती नहीं हूँ ज़्यादा, पर जो शनि है वो उच्च के होके बैठे हैं, तो शनि एक न्यायप्रिय प्लैनेट होता है।
जी जी जी।
वो सिर्फ न्याय में बिलीव करता है कि न्याय होना चाहिए, सही चीज़ होनी चाहिए।
जी। हाँ।
तो मुझे लगता है कि एक ही बात मैं बिलीव करती हूँ कि कभी भी गलत कोई काम करे उसको मौका ना मिले। जो अच्छे काम करे, जैसे अभी हमारे जो पहले भी पार्टी से जो भी विधायक जी रहे हैं, सांसद जी रहे हैं, बहुत अच्छे रहे हैं। तो अच्छे लोगों के साथ आज नीमच का विकास इसीलिए हो पाया है पिछले कुछ वर्षों में। सत्तर साल में जो विकास नहीं हो पाया, आप सोचिए ऐसा क्या हुआ कि 2014 में जब मोदी जी आए या 2003 के बाद जब यहाँ पर हमारे शिवराज सिंह जी चौहान आए, तो क्यों एमपी की हालत बदल के हो गई? एमपी जो एक बीमार राज्य था, आज स्वर्णिम मध्य प्रदेश हो गया। तो कुछ अच्छे लोगों की अच्छी नीयत और अच्छी नीति की वजह से एमपी ने विकास का एक नया आयाम छुआ है, ये हम सब देख सकते हैं। पहले लाइटें नहीं आती थी, लोग बाहर बैठे रहते थे, पानी नहीं आता था, इतनी दिक्कतें थी, सड़क नहीं हुआ करती थी, लोग एमपी की सड़कों का मजाक उड़ाते थे। मैं राजस्थान से हूँ, तब मेरी शादी एमपी में नहीं हुई थी, तब हमारे यहाँ पर एमपी की सड़कों का मजाक बनता था कि एमपी की सड़कों जैसे तुम्हारा हाल हो गया है। तो एक ऐसा मतलब भिलवाड़ा से मैं हूँ, तब वहाँ पर आ, मुझे लगता है कि आज की तारीख में कोई एमपी का मजाक नहीं उड़ाता है, एमपी को एक सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है। तो जब एक राज्य डेवलप होता है तो बहुत लोगों का भला होता है, किसानों का भला होता है, गरीबों का भला होता है, महिलाओं का भला होता है। तो जब इतने सारा भला करने की जो मुझे लगता है कि एक पार्टी के हाथ में कमांड है, एक डोर है, वो डोर सही हाथ में रहे, ये बहुत ज़रूरी है।
चलिए, बहुत अच्छा लगा आज आपसे मिलके, बहुत सारी बातें आपसे हुई और जो आपका विज़न नीमच शहर को लेकर है, बहुत अच्छा आप सोच रहे हैं। और फिर मिलेंगे, नमस्कार।
जी नमस्कार नमस्कार।